नमस्कार, मैं हूं DEEPIKASHARMA और आप देख रहे हैं crime Tak. आज हम बात करेंगे अंडरवर्ल्ड की वो हिरोइन जिसका बॉलीवुड इंडस्ट्री से कोई नाता नहीं था, ना ही किसी एक्टर से, ना ही किसी एक्ट्रेस से, लेकिन वो कहलाती थी अंडरवर्ल्ड की हिरोइन, जिसका नाम है रुबीना सिराज सईद। ये एक ऐसी महिला थी जिसका कई गैंगस्टर्स से नाता जुड़ा, लेकिन जब मुंबई के धमाके हुए थे, मुंबई का जो मास्टरमाइंड था इस धमाके के पीछे वो था छोटा शकील, जो कि दाऊद इब्राहिम के लिए काम करता था। लेकिन ऐसा क्या हुआ रुबीना की ज़िंदगी में जो उसका नाम MAFIA QUEEN या लेडी डॉन और इन गैंगस्टर्स के साथ जुड़ गया। रुबीना अपनी ज़िंदगी में एक ब्यूटिशियन थी, मुंबई में उसका ब्यूटी पार्लर था, एक छोटी मोटी सी एक उसका पार्लर था जिसमें वो काम करती थी, लेकिन वो अपनी ज़िंदगी से खुश नहीं थी क्योंकि उसे और पैसे और ऐशो आराम चाहिए थे। अब इसके सिलसिले में उसकी मुलाकात हुई शकील से। शकील से उसने हाथ मिलाया और उसके साथ काम करने के लिए वो राज़ी हुई। वो उसकी खुद की मर्ज़ी थी क्योंकि उसे अपनी ज़िंदगी में ज़्यादा पैसा चाहिए था। अब शकील के गैंग में वो शामिल हुई, उसके बाद जितने भी इलीगल बिजनेस थे उसमें धीरे-धीरे वो घुसने लगी। फिर एक समय आया जब उसने ये सोचा कि वो कुछ ऐसा करे कि उसकी भी मुंबई में पहचान हो कि वो एक गैंगस्टर से जुड़ी हुई है। लेकिन उससे भी पहले हुआ ये कि शकील और रुबीना के बीच में थोड़ा इश्क मोहब्बत हो गया और वो दोनों गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड बन गए। ये सिलसिला भी उस समय पे काफ़ी बाहर निकल कर आया था कि रुबीना शकील की गर्लफ्रेंड थी, लेकिन खूबसूरत वो इतनी थी कि उस वजह से शायद यूँ कहें कि शकील अपने आप को रोक नहीं पाया और उसे अपने गैंग में शामिल कर लिया। खूबसूरती के किस्से इतने थे कि जब शकील के जो गुंडे थे, जो गुर्गे थे, वो जेल में जब बंद थे तो रुबीना अपनी पहुंच से उन लोगों को हथियार पहुंचाती थी, उनकी सारी चीज़ों का वो ख्याल रखती थी बाहर बैठकर। फिर वो चाहे जेल में खाना पहुंचाना हो, चाहे जेल में हथियार पहुंचाना हो, कपड़े, ए टू ज़ी जितने भी काम थे वो उन सब का ख्याल रखती थी। फिर धीरे-धीरे उसको बिज़नेस में भी उतारा गया। शकील के जितने भी धंधे थे उसमें भी वो अपना पार्टिसिपेशन देने लगी। और फिर जितने भी फाइनेंस से जुड़े जो काम थे शकील के, वो चाहे पैसे इधर से उधर करना, फिरौती करना, किडनैपिंग करना, जहाँ से भी पैसे आते थे वो उसको फाइनेंस का हेड बना दिया गया। वो सारी चीज़ें शकील की देखती थी कि पैसे कहाँ से आ रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, वो सब उसका हिसाब किताब रखती थी। अब क्योंकि दोनों के बीच में प्यार मोहब्बत इतना था कि शकील के लिए भी उसके ऊपर उसे कोई दिखाई नहीं देता था, शकील की पहले से पत्नी थी। एक बार तो ऐसा हुआ कि शकील की जो गर्लफ्रेंड है रुबीना, उसने शकील की पत्नी को हड़का दिया, पत्नी को धमकाया, लेकिन तब भी शकील ने उसे कुछ नहीं कहा क्योंकि इश्क ऐसी थी, इश्क सॉरी ऐसा था, मोहब्बत इतनी थी कि वो कुछ कह नहीं पाया, चाहे उसने पत्नी को कुछ भी कहा हो। खैर ये उनकी निजी ज़िंदगी थी कि वो क्या सोचते हैं, क्या समझते हैं। लेकिन रुबीना का जो एक चार्म था, जो खूबसूरती थी, जिसकी वजह से शकील भी पिघल गया, तो वो करती क्या थी कि लोगों को अपने वश में रखती थी। फिर वो चाहे कोई पुलिस वाला हो, चाहे कोई भी गैंगस्टर जुड़ा हुआ हो, वो सबको अपने वश में रखती थी क्योंकि एक उसका दिखने का तरीका, जो जैसे अपने आप को रखती थी, जैसे बोलती थी, प्यार भरी बातों से लोगों को फुसला लेती थी, तो सब उसके जाल में फंस जाते थे, जो कि शकील को हेल्प करते थे कोई भी काम निकलवाने में। अब क्योंकि कोई इंसान जेल में बंद है, शकील के गुंडे जेल में बंद हैं, उनको खाना पहुंचाना, जेल के अंदर हथियार पहुंचाना, ये आम इंसानों के बस की तो नहीं है। लेकिन रुबीना की सेटिंग इतनी थी, इतनी तगड़ी थी कि वो जेल में भी उन लोगों तक हथियार पहुंचा देती थी। तो ये एक सोचने वाली बात है कि कैसे वो ये करती थी, लेकिन ये उसका प्लान था, उसके दिमाग में था कि वो कैसे करती थी। जो रिपोर्ट्स निकल के आई हैं, जो तमाम तरीके के आर्टिकल्स आए हैं, उनमें तो यही कहा गया है कि वो इतनी बला की खूबसूरत थी कि कोई उसको मना नहीं कर पाता था। लेकिन वो तो यूँ सोचिए कि भ्रष्टाचार किस लेवल पे है या क्या क्या रहा कि जेल में भी हथियार पहुँचने लगे। अब पुलिस वालों से भी रुबीना की जान पहचान होती गई, उनसे वो इन्फॉर्मेशन लेके शकील को पहुंचाती थी। फिर जब मुंबई के धमाके हुए, उसके बाद से शकील देश छोड़कर फरार हो गया, भाग गया। उसके बाद रुबीना ने सारा मुंबई का जितना शकील संभालता था, जितना भी गैंगस्टर वाला पोर्शन जिसमें वो किडनैपिंग करता था, फिरौती करता था, किसी को मारना, मर्डर, ये सारी चीज़ें रुबीना ने अपने सर पे ले ली। वो वो सारी चीज़ें फिर वो देखने लगी और कहीं ना कहीं उसके ऊपर ये यूँ कहें ज़िम्मेदारी थी, क्योंकि वो उसका बॉयफ्रेंड था शकील, तो उसके काम जितने भी वो बच गए थे उसके जाने के बाद वो उन्हें संभालती थी। रुबीना पर किडनैपिंग का, फिरौती का, लूटपाट, हथियार भेजने का, हथियार रखने का, इन तमाम तरीके के चार्जेस हैं वो दर्ज किए गए थे अपराध। रुबीना के ऊपर Maharashtra control of organised crime act लगाया गया। ये एक ऐसा एक्ट होता है जिसमें अपराधी को आसानी से जमानत नहीं मिलती है और इसकी परमिशन भी किसी एसीपी रैंक वाले शख्स से ली जाती है। तो ये एक इस तरीके का एक्ट है जिसमें बहुत आसानी से किसी भी मुजरिम को ज़मानत नहीं दी जाती है। तो ये एक्ट रुबीना पर लगाया गया था क्योंकि उसके ऊपर किडनैपिंग के चार्जेस थे, उसके ऊपर लूटपाट के चार्जेस थे, फिरौती के चार्जेस थे और वो एक ऐसे शख्स के साथ जुड़ी हुई थी जिसने मुंबई में धमाके करवाए थे, जो है छोटा शकील। छोटा शकील दाऊद इब्राहिम से जुड़ा हुआ था, जो उसके लिए काम करता था। तो कहीं ना कहीं रुबीना ने अपनी खूबसूरती को, अपने बात करने के तरीके को इस कदर इस्तेमाल किया कि वो छोटे शकील के काम आया। उसने रुबीना को अपने साथ रखा क्योंकि रुबीना ऐसे काम निकलवा लेती थी, वो जुगाड़ करने में इतना, यूँ कहें इतना एक्सपर्ट हो गई थी कि कोई उसे मना नहीं कर पाता। फिर वह, फिर वो चाहे कोई गैंगस्टर हो, कोई पुलिस वाला हो या कुछ भी कहें, वो हर काम को कर लेती थी। अब इन दोनों का रिलेशनशिप भी था तो यूँ कहें कि एक साझेदारी थी दोनों की कि वो सारे इलीगल बिजनेस में दोनों एक साथ काम करते थे और उसको अंजाम देते थे। अब अंडरवर्ल्ड में हिरोइन का टैग लगना, अंडरवर्ल्ड में माफिया डॉन, MAFIA QUEEN का नाम जुड़ जाना, लेडी डॉन का नाम जुड़ जाना, तो इन तमाम तरीके के अपराध रुबीना के सर पे थे। और फिर एंड में पुलिस ने उसे गिरफ्तार किया, रुबीना पे तमाम तरीके के चार्जेस लगाए गए। और सोचने वाली बात ये है कि कैसे कोई भी लड़की कहे, उस ज़माने में तो वो लड़की थी, कैसे कोई लड़की अपनी खूबसूरती का इस कदर इस्तेमाल करती है कि वो देश के लिए इतनी, यूँ कहें कि बहुत ही हैरान कर देने वाली बात है कि वो एक गैंगस्टर का साथ देती है, वो उसके आदमियों को जेल में हथियार पहुंचाती है। तो कहीं ना कहीं देश की जो जिम्मे, देश के लिए जो जिम्मेदारी है वो पीछे छूटती जा रही है। प्यार होना, मोहब्बत होना एक अलग चीज़ है। अगर ऐसी ही मोहब्बत थी तो छोटा शकील जो था, जो काम करता था दाऊद के लिए, वो उसे उस ट्रैक पर से हटा सकती थी, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। तो ये हमारी ज़िम्मेदारी है, आपकी ज़िम्मेदारी है कि अगर आपको कोई ऐसा शख्स मिलता है जो इन सब कामों में जुड़ा है, जो कि आपके देश के लिए, आपके परिवार के लिए, आपके लोगों के लिए, आप जिसे नहीं भी जानते उसके लिए भी ख़तरनाक हो सकता है, तो एटलीस्ट उसे बैठकर समझाए, उसे कुछ बताए, उसे उस ट्रैक पर से हटाए, ना कि उसका साथ दे जैसा रुबीना ने किया। तो ये थी आज की कहानी, एक MAFIA QUEEN जो कैसे एक सिंपल ब्यूटिशियन हुआ करती थी मुंबई में और फिर MAFIA QUEEN बन गई, लेडी डॉन बन गई। ऐसी कोई कहानी आप सुनना चाहते हैं तो ज़रूर बताइएगा। ये कहानी आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।